हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे CDSL से रिलेटेड। और अभी मैंने एक सोचा है कि जितने भी पुराने पीछे के स्टॉक्स हैं जो लगातार गिर रहे हैं और काफ़ी लोग यहाँ पर अलग-अलग लेवल्स पे अटके हुए हैं और टेक्निकल बेसिस पे अगर हम देखें ऊपर के लेवल पे, तो एग्जैक्टली उन्हें क्या करना चाहिए, क्या उन्हें होल्ड करना चाहिए, सेल करना चाहिए, बाई करना चाहिए, एवरेज करना चाहिए, उन सभी चीज़ों से रिलेटेड हम एक बार बातें करेंगे और देखेंगे कि एग्जैक्टली क्या कर सकते हो आप लोग। और अगर आपकी पोजीशंस है और नहीं है पोजीशंस तो क्या नया बाइंग करने के यहाँ पर चांसेस है, वो सब चीज़ों से रिलेटेड आज से एक एक करके वीडियो बनाएंगे। ओके, और नए स्टॉक्स पे तो हम बनाते ही है, पिछले स्टॉक्स को भी एक बार रिवाइज करेंगे। तो CDSL सबसे पहला स्टॉक्स है, क्या हमें करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पर लगभग 25 साल इस कंपनी को हो गए। यहाँ पर देखा जाए तो एनएसडीएल और एज वेल एज CDSL दो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर डिपॉजिटरी है जहाँ पर आप अपने शेयर्स आपके डिपॉजिट रहते हुए दिखाई देते हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें तो CDSL लगभग लगभग 7.78 करोड़, ओके, 7 करोड़ 78 लाख के आसपास यहाँ पर इनके पास अकाउंट्स है। ओके, और ये नंबर वन डिपॉजिटरी है जो यहाँ पर आप देख सकते हैं। अच्छा खासा इनका बिजनेस मॉडल है, सब चीज़ यहाँ पर अच्छी खासी नजर आती है। और धीरे धीरे चल के देखिए भारत का भविष्य की अगर हम बात करें तो 5 से 10 साल अभी डाउन ट्रेंड है, जैसे अप ट्रेंड चालू था तो अच्छे लोग आ रहे थे, डाउन ट्रेंड चालू है तो अभी लोग जाते हुए नजर आ रहे हैं, बट बहुत जल्दी दोबारा अप ट्रेंड एक शुरू होगा और जब वो अप ट्रेंड शुरू होगा तो ऑब्वियस सी बात है अकाउंट्स ओपनिंग दोबारा से शुरू होगी और दोबारा अकाउंट ओपनिंग भी शुरू होगी, लोग आएंगे भी, ट्रेड भी करेंगे और दोबारा कंपनी को फायदा होता हुआ नजर आएगा। So it's a matter of time, nothing else. तो हम बात कर रहे हैं CDSL की, सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विस लिमिटेड। तो कंपनी करती क्या है ये, इससे रिलेटेड आपको बता ही दिया है कि जितने भी सेटलमेंट्स होते हुए नजर आते हैं आपके जो अकाउंट्स में, आ, आपके जो शेयर्स हैं वो इन्हीं या तो एनएसडीएल या फिर CDSL के पास ही यहाँ पर नजर आते हैं। कंपनी की बात करें देखिए स्मॉल कैप कंपनी है, 9,941 करोड़ रुपए का मार्केट कैप है, बट देखिए डेट फ्री शेयर है। आरओसी आरओई बेहतरीन है। आरओसी आरओई क्या बताता है कि लॉन्ग टर्म के पर्पज से ये शेयर काफी बेहतरीन है। पीई की बात करें 34 का है, इसका 22 का है, तो कहीं ना कहीं महंगा नजर आता है, बट पीई के बेसिस पे कभी काम नहीं करते, ये भी आपको पता है, क्योंकि पीई अच्छी अच्छी जब शेयर भाग रहे होते हैं तो तीन सौ भी निकल जाता है, 400 भी निकल जाता है। मैंने ग्यारह सौ, ग्यारह सौ के पीई भी देखे हुए हैं। हाई की बात करें तो 1543 का हाई प्राइस है, 52 वीक हाई, और 930 रुपए का इसका 52 वीक लो है, जो कि आज ही शायद इसने लगाया है। और बात करें तो यहाँ पर मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देख सकते हैं। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न 2017 से आया था, एक कंसोलिडेशन चीजें भागी और फिर इसका गिरती हुई नजर आ रही है। तो यहाँ पर क्या रुकावट आएगी, क्या रुकेगा। और यहाँ पर 5 साल का सीएजीआर की बात करें तो लगभग 30% के सीएजीआर से। और मैं हमेशा बताता हूँ कि अगर कोई 10 लाख रुपीज इन्वेस्ट करता है और 20% के सीएजीआर से 20 साल तक रखता है और, और 20% का सीएजीआर से पैसे बनते जाते हैं तो उसको लगभग 100 करोड़ रुपए यहाँ पर मिलते हुए नजर आते हैं over a period of 20 years. तो इस चीज को हमेशा याद रखना है। तो लॉन्ग टर्म के व्यू से ऐसी कंपनीज को चुन, चुन सकते हैं।
यहाँ पर ईयरली बेसिस पे बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं कि 54 करोड़ रुपीस की सेल्स थी क्वार्टरली बेसिस पे और वो धीरे धीरे यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आई। और अभी भी अगर हम बात करें पिछले दो तीन क्वार्टर और यहाँ पर बहुत सारे क्वार्टर्स की, तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे रही है यहाँ पर ये कंपनीज। 141 करोड़ रुपीस का यहाँ पर कंपनी का सेल्स आई है, 85 करोड़ रुपीस का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है और यहाँ पर नेट प्रॉफिट की बात करें 75 करोड़ रुपीस का। तो यहाँ पर शेयर गिर क्यों रहा है? शेयर गिरने के पीछे का रीजन है ये, यहाँ देखिए ये जो 84 करोड़ 80 करोड़ रुपीस था वो धीरे 75 पे आ गया है। मार्जिन की बात करें, कंपनी के जो मार्जिन है वो लगातार यहाँ पर गिरते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये एक कंसर्न का बात होता है, अगर यहाँ पर मार्जिन ही नहीं आएंगे तो यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है कंपनी प्रॉफिट कैसे जनरेट करेगी ज्यादा से ज्यादा। तो ये एक क्वेश्चन है। ईयरली बेसिस पे बात करें कंपनी का ईयरली बेसिस पे यहाँ पर देखिए कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा खासा है, अच्छे खासे कंपनी ने यहाँ पर ईपीएस बढ़ रहा है, यहाँ पर प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तो ईयरली बेसिस पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट क्वार्टरली बेसिस पे फॉर द पीरियड ऑफ कुछ फ्यू क्वार्टर्स यहाँ पर दबाव बना रह सकता है। और आप को जब मैं चार्ट पे चलूंगा तो आपको बताऊंगा कि एग्जैक्टली क्या और हो सकता है। तो रिजर्व्स की बात करें कंपनी का नौ सौ इकहत्तर करोड़ के रिजर्व्स है, तीन करोड़ की बोरोइंग है जो कि ना के बराबर है, थाउजेंड करोड़ के आसपास का इन्वेस्टमेंट और यहाँ पर कैश की बात करें लगभग 151 करोड़ रुपीस का कैश भी है। शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करें तो मोस्टली शेयर इसके पास इसके पास बीएसई के पास है इसके शेयर। यहाँ पर आप देख सकते हैं बाइंग सेलिंग यहाँ पर चलती रहती है, ब्लॉक डील और बल्क डील यहाँ पर देख सकते हैं कि काफी लोग यहाँ पर जो ट्रेडिंग करते हैं वो आंकड़ा यहाँ पर मोस्टली आता हुआ दिखाई देता है। और कुछ आपको देखना है तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कोई इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स मीट भी इनकी लगभग 15 मार्च को हुई थी, उससे रिलेटेड पढ़ना है तो यहाँ पर जाके एक बार पढ़ सकते हैं। और चीज़ें देखनी है तो यहाँ पर डिविडेंड कंपनी यहाँ देखिए अट्ठारह में डिविडेंड दिया, फिर और 19 में दिया, 20 में, 21 में, 22 में। तो डिविडेंड का क्या दिखाई दे रहा है कि अप ट्रेंड चालू है, असेंडिंग ऑर्डर में है, तीन से चार, चार से साढ़े चार, नौ और फिर पंद्रह। तो कंपनी मतलब अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर रही है, कंपनी अच्छा परफॉर्मेंस करती है तभी डिविडेंड मिलता है, इस चीज को हमेशा याद रखिएगा। तो यहाँ पर फाइनेंशियल्स की बात करें, फाइनेंशियल्स ठीक है बट क्वार्टरली बेसिस पर तो क्या है, थोड़ा सा दबाव है, उसी का यहाँ पर इफेक्ट पड़ता हुआ नजर आ रहा है कि शेयर ने एक टॉप बनाया, अच्छा खासा भाग रहा था। यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर अच्छा खासा 2021 से 22 स्टार्टिंग और 21 के लास्ट में तो कंपनी ने हाईएस्ट एवर यहाँ पर कंपनी प्रेजेंट कर रही थी अपने आप को, हाईएस्ट एवर नंबर्स आ रहे थे सब चीज, तो शेयर भी हाईएस्ट एवर ही पे था। उसके बाद से चीजें बिगड़ी तो चीजें नीचे आती हुई दिखाई दी। अब टेक्निकल की बातें करेंगे बट उससे पहले रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। एक वीडियो मैंने बनाई है रूट मोबाइल के ऊपर जहां पर एक तेजी देखी जा रही है, क्या ये तेजी सस्टेन होगी, क्या कंपनी अच्छी है इन्वेस्ट करने के मतलब से, तो ऐसा ही शेयर है, एक बार जाके देख लीजिएगा। एज वेल एज हम आपको पता है हमारा एक कोर्स है और एक WhatsApp group है, ओके, हम प्रीमियम सर्विस भी देते हुए नजर आते हैं। तो WhatsApp group में ऐड हो सकते हैं one thousand rupees per month, केवल one thousand rupees per month. Premium group जिसका पोर्टफोलियो बड़ा है, They can directly contact with me. उसके बाद हम वहाँ पर देख लेंगे। बाकी यहाँ पर किसी को इससे क्या मिलेगा, इससे मैं न्यूज़ डालता रहता हूँ, क्या चल रहा है उससे रिलेटेड डालता रहता हूँ, एज वेल एज स्टॉक्स कौन से अच्छे हैं वो मैं डालता रहता हूँ। देखिए स्टॉक्स दे रखे हैं, बता रखा है कि ट्वेंटी सेकंड मार्च तक यहाँ पर फेड की मीट है, फिर उसके बाद ही देखेंगे, अभी थोड़ा सा पेशेंस रखते हैं। पुराने स्टॉक्स दे रखे हैं तो वो देखिए अभी भी भाग रहे टेन परसेंट अप, आज एक शेयर भागता हुआ नजर आया। तो यहाँ पर क्या है, देखिए ये शेयर मिलते रहते हैं, इस तरीके का परफॉर्मेंस रहता है, तो आप वहाँ पर फायदा उठा सकते हैं। तो double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven, इन नंबरों पे कांटेक्ट करके पॉज कर लीजिए, नंबर को सेव कर लीजिए और फिर कांटेक्ट करिए, मैसेज करिए, तो यहाँ पर आपको ग्रुप की आ, आ, मिल जाएगा। एज वेल एज यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, इस कोर्स की डिटेल्स ले सकते हैं। कोर्स की डिटेल्स का क्या फायदा होगा कि technical research fundamental basics to advance आपको मिलता हुआ नजर आएगा और अच्छा खासा पैसा आपका यहाँ पर बनता हुआ नजर आएगा। पूरा सिखाया जाएगा कि शेयर भागते क्यों हैं, शेयर गिरते क्यों हैं, कहाँ पर बॉटम बनता है, कहाँ पर यहाँ पर टॉप बनता है, कब आपको लेना है, कब आपको बेचना है, कहाँ पर आपको फंसना नहीं है, रिस्क मैनेजमेंट पूरा का पूरा आपको सिखाया जाएगा। और वो भी कितने में, सत्रह हजार पाँच सौ में। यहाँ पर ये पंद्रह तारीख तक की फीस थी, वो कंप्लीट हो गई, अब सत्रह पाँच सौ रुपए की फीस है, थ्री मंथ्स की प्रैक्टिकल लर्निंग और ये सब चीज। अब बात करते हैं यहाँ पर ये इसकी, देखिए टॉप बनाया, टॉप बनाने के बाद लगातार गिर रहा है। एक यहाँ पर सपोर्ट था, वो सपोर्ट भी इसने तोड़ दिया, बट एक कैंडल बनती हुई नजर आई है। ये कैंडल पॉजिटिव कैंडल है, बट इसको मैं ज्यादा देख नहीं रहा हूँ। यहाँ पर एक तेजी हो सकती है, बट यहाँ पर कितनी, लगभग पचास साठ रुपए के आसपास की तेजी हो सकती है, या यहाँ से गया तो लगभग ग्यारह सौ इकतीस रुपए। अभी लॉन्ग टर्म के मतलब से इस शेयर को लेना नहीं है। शेयर एकदम ही यहाँ पर थोड़ा सा बिगड़ चुका है। जैसे ही इस, अगर ये नौ सौ इकतीस का लेवल तोड़ेगा तो शेयर और नीचे आता हुआ दिखाई दे सकता है आपको। शायद ये शेयर आपको अठारह सौ, आठ सौ रुपए तक के लेवल, या फिर यहाँ पर बात करें आठ सौ रुपए तक के लेवल यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर जल्दबाजी अभी मत करिएगा, थोड़ा पेशेंस रखिएगा। शॉर्ट टर्म का दो तीन दिन का है तो यहाँ पर जैसे हाई निकले तो यहाँ आप ले सकते हैं इस टारगेट के लिए, वरना लॉन्ग टर्म का है या फिर कोई अटका हुआ है तो एवरेज भी मत करिए। एवरेज हमेशा ऊपर करना चाहिए, बाय ऑन डिप्स नहीं करना चाहिए, क्योंकि वहां पर आप करोगे तो आपके रिस्क लेवल और बढ़ता हुआ नजर आएगा। तो थोड़ा पेशेंस रखो, चीजों को ऊपर जाने दो, फिर खरीदना और पैसा बनता हुआ तब नजर आएगा। कब खरीदना है तो <laughs> महंगा खरीदना पड़ेगा, ऑब्वियस सी बात है। अभी नहीं बता सकता कि क्या लेवल यहाँ पर बनते हुए नजर आएंगे, कहाँ ये बेस बनाएगा, क्या यहाँ पर बेस बना दिया है, तो अभी कहना एक जल्दबाजी होगी। तो मैं अभी कोई डिसीजन यहाँ पर अभी नहीं ले पा रहा हूँ। चीजें डाउन ट्रेंड में है, इसे चलने दीजिए। और क्या होती है देखिए, स्टेज वन ये हम सिखाते हैं, stage one, stage two, stage three, stage four, और यही स्टेजेस है जो हम यहाँ पर कोर्स में सिखाते हैं जब रिसर्च के पार्ट में आते हैं, और इसी बेसिस पे हम कोशिश करते हैं कि शेयर को यहाँ पर पकड़े, ये रिटर्न कमाए, निकले और फिर दोबारा दूसरे शेयर्स की तरफ यहाँ पर नजरें बनाए। इसलिए आप या तो कोर्स को कर लीजिए, कोर्स करेंगे फायदा होगा, या फिर इन नंबरों पे कांटेक्ट करके कोर्स की डिटेल के साथ में WhatsApp group या फिर प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन होइए, टाइम दीजिए अपने आप को। ओके, जब टाइम देंगे तो ऑब्वियसली बात है पैसा भी बनता हुआ नजर आएगा। So thank you so much, God bless.